मुझे अच्छे हैं आप सब आई होब आप सब अच्छे होंगे सो फ्रेंज आज की वीडियो में मैं आपको लेके चलने वाले हूँ एक बहुत ही इंट्रेस्टिंग प्लेस पे और बहुत ही अच्छा है वो प्लेस सो मैं आपको दिखाऊंगी तो जो लोग मेरे चैनल पे नए हैं तो जल्दी से सस्क्राइब कर लीजेगा और प्लीज वीडियो को लास तक दिखेगा सो हम आपको पूरा व्यू दिखाने वाले हैं एक बहुत ही खुबसूरत बिल्डिंग का दिखाएंगे दिखाएंगे वहाँ पे क्या क्या चीज अब लेवल हैं तो वीडियो पे बने रहे हैं तो लेट्स को तो हम आचुके हैं उस प्लेस पे जहां पर मैंने आपको बताया था कि यहां पर इसा पूश है लेवल है इस बर्लिंग के अंदर यहां पर स्विंग पूल है, स्पा है, जीम भी है और प्लेस से रिलेटर जितने भी गीम होते हैं सब कुछ है यहां पर टेबल, टैनिस वेगरा और बैटमिंटर वेगरा भी खिल सकते हैं फुटबाल का ग्राउंड भी है, क्रिकेट मैच सब कुछ है यहां पर जीम भी और यहां पर आचुके हैं हम अभी स्विमिंग करने के लिए सो अभी आप देख सकते हैं यह चोटे बच्चो वाला है जो कि यहां की गहराई कम है तो यहां पर बच्चे स्विमिंग कर सकते हैं और यह जो आपको स्विमिंग पूल सामने का दिख रहा है यह बड़ो के लिए है और यह सामने जिम है तो जिम मेंगारा भी यूज़ कर सकते हैं और आप देख सकते हैं यह व्यू कितना कुपसूरत लग रहा है और यहां पर हम आया थे साम के टाइम पर स्विमिंग करने के लिए तो यहां पर जो की चार बज़े से लेकि रात को नो बज़े तक ओपन रहता है और आप दिख सकते हैं सामने बरिस्ता का कैफे भी है तो और व्यू बहुत ही कुपसूरत लग रहा है सामने से यह है जिम जो कि यहां पर आप जीम भी कर सकते हैं और इस्टिंग बेगारा भी ले सकते हैं और यहां पर बच्चे बहुत ही न्जॉय कर रहे थे आप देख सकते हैं कि यह स्विमिंग एरिया है तो इदर इस साइड में बड़ो का था तो यहां पर बहुत ही जादे लोग आये हुए थे तो अभी हम लोग थोड़ा लेट गहे थे तो थोड़ा भीड कम था सटड़े सटने बहुत ही जादा भीड रहता है और बच्चों के साथ इनके डैड़ी भी मस्ती कर रहे थे बहुत ही मजा रहा था सबको अब देख सकते हैं कि हम लोग आचुके हैं प्लेग्राउंड एरिया में और यहां पर हो रहे हैं क्रिकेट मैच तो यह रात का टाइम है और यहां पर बहुत ही जादा भीड़े सटड़े हैं तो फ्रेंड आपको मेरी वीडियो कैसी लगी और जल्दी से कमेंट करके बताना और जल्दी से एक वीडियो को लाइक भी कर देना और ऐसे ही मिलते हैं किसी अच्छे से नेक्स ब्लॉग में स्वाभी के लिए वाई वाई